So hello everyone, welcome to Origin. आज हम करने वाले हैं अपने law of torts का लेक्चर थ्री, जो कि लास्ट लेक्चर है एंड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अगर मैं इन तीनों लेक्चर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट किसी पार्ट को बोलूं तो वो ये पार्ट है। And the reason behind the importance of today's lecture is these three topics, strict liability, vicarious liability and absolute liability. ये तीन टॉपिक्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। CLAT में इनसे कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है एंड आज इस सेशन के एंड में एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हम, अ, पीवाईक्यू इसमें करेंगे, तो आज का लेक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बट इन तीन टॉपिक से पहले एक चीज आपको याद होगा, लास्ट लेक्चर में हमारा एक टॉपिक छूटा हुआ था which is nuisance. तो पहले हम आज न्यूसेंस पढ़ेंगे, then अपने तीनों लाइबिलिटी को कंप्लीट करने के साथ टॉर्ट्स को हम रैप अप कर लेंगे। थोड़ा सा लंबा आज का सेशन हो सकता है एंड I know आप में से कुछ लोग आज बहुत ज्यादा एक्साइटिंग आईपीएल मैच छोड़ के यहाँ पे आए हो, so thank you for that. But कोई नहीं, हम स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। जिन लोग नहीं है उन लोग रिकॉर्डेड देख लेंगे। Clear? So I guess we are good to go and हम आज करने वाले हैं सबसे पहले न्यूसेंस। ये सारी चीजें हम अपने पिछले दो लेक्चर्स में कर चुके हैं। अगर आप लोग नहीं देखे हो so you can go and watch these lectures. आज का जो लेक्चर है हमारा लास्ट लेक्चर है। एंड सी, आप में से कई लोग को लग रहा होगा कि थोड़ा सा जल्दी हमारा, अ, एंड हो रहा है, राइट, कि ज्यादा लेक्चर्स नहीं है, बाकी टीचर्स ने बाकी चैनल्स पे इतने सारे लेक्चर्स हमारे पड़े हुए हैं कि एक एक टॉपिक पे वाइकेरियस लाइबिलिटी पे या किसी और टॉपिक पे हमारे छह से सात सात लेक्चर्स हैं। But the reason behind this is, मैं यहाँ पे अपना ज्ञान देने नहीं आया हूँ कि मुझे कितना पता है लॉ के बारे में। मैं यहाँ आपको सिर्फ इतना बताने आया हूँ कि CLAT में किन किन चीजों की जरूरत है, राइट। सो हम इन लेक्चर्स पे सिर्फ उतना कर रहे हैं जो CLAT के लिए सफिशियंट है। इन लेक्चर से ये प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी कि CLAT हमारा नहीं क्रैक हो रहा। हाँ, लॉ का नॉलेज थोड़ा इसमें कम है, clear, but legal reasoning hundred percent हम कंप्लीट करेंगे। वीडियो के लेक्चर्स अब आज, आज हमारा चैप्टर एंड हो रहा है, सो इस चैप्टर एंड होते ही आपको मेरे Telegram Channel पे वीडियो का पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा एंड इसी तरीके से हर एक चैप्टर के बाद आपको सारे नोट्स मिलते जाएंगे। क्लियर? या वेरी गुड। सो चलो कंटिन्यू करते हैं। न्यूसेंस सबसे पहले समझ लेते हैं, एक हमारा टॉट बचा था। सो न्यूसेंस का पहले डेफिनेशन पढ़ते हैं। Nuisance is an injury to the right of a person's possession of his property to undisturbed enjoyment of it and results from an improper usage by another individual. So, ये तो डेफिनेशन हुआ। अब न्यूसेंस का मतलब होता क्या है ये मैं आपको बताता हूं। न्यूसेंस का सिंपल सा मतलब है, ये एक ऐसी इंजुरी है जो right to the right of a person's possession of his property, किसी पर्सन के प्रॉपर्टी को एंजॉय करने के उसके राइट को जब हम इंज्योर करते हैं हमारे किसी एक्ट की वजह से, तब हम न्यूसेंस कॉज करते हैं। अब इसका एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। फॉर एग्जाम्पल, आपका घर है एंड मैंने क्या किया, आपके घर के जस्ट बाहर कलर वाला फॉग छोड़ दिया जो कि सारा धुआं आपके घर पे जाने लगा, जिस वजह से आपको न्यूसेंस क्रिएट हो रहा है। या फॉर एग्जांपल मैं बहुत तेज साउंड में आपके घर के बाहर में डीजे बजा रहा हूं, अननेसेसरली तेज आवाज में, तो न्यूसेंस हो रहा है, राइट? क्लियर? सो इस तरीके से जब मैं किसी को डिस्टर्ब करता हूं उसके प्रॉपर्टी को एंजॉय करने से, सो मैं न्यूसेंस क्रिएट करता हूं। बट यहां पे सबसे पहला डाउट जो किसी भी स्टूडेंट को आता है वो है कि भैया ट्रेसपास और न्यूसेंस में डिफरेंस क्या है। तो ट्रेसपास और न्यूसेंस का डिफरेंस मैं पहले से ही क्लियर कर देता हूं, then आप हम आगे बढ़ेंगे ताकि ये डाउट आपके माइंड में रहे ना। सो ट्रेसपास में हमने क्या पढ़ा था कि जब हम किसी के बिल्डिंग के अंदर या किसी के प्रॉपर्टी में एंटर करते हैं तो हम ट्रेसपास करते हैं बिना अथॉरिटी के। न्यूसेंस is indirect interference. अगर हम किसी के प्रॉपर्टी के अंदर घुस रहे हैं then it is trespass. हम किसी के प्रॉपर्टी के अंदर पत्थर फेंक के मार रहे हैं, हम किसी के प्रॉपर्टी के अंदर या उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं indirectly, that is nuisance. Clear? So nuisance और ट्रेसपास में सिंपल सा डिफरेंस है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट इंटरफेरेंस का। ओके, ये छोटा सा डिफरेंस था न्यूसेंस एंड ट्रेसपास में। अब हम एसेंशियल्स देख लेते हैं कि न्यूसेंस कॉज करने के एसेंशियल्स क्या-क्या होते हैं। सबसे पहला essential is wrongful act and second essential is damage और लॉस और annoyance cause to another individual. सबसे पहला चीज है कि जो काम हम कर रहे हैं वो एक रॉन्गफुल काम होना चाहिए, that is वो चीज गलत होनी चाहिए जो भी हम कर रहे हैं। अगर कुछ सही चीज करते हुए किसी को न्यूसेंस कॉज हो रहा है तो फिर हम लायबल नहीं होंगे। सो, दो एसेंशियल्स है, first one is wrongful act करते हुए ये न्यूसेंस कॉज होना चाहिए और सेकंड चीज is damage, loss या अनॉयंस कॉज होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैं बहुत तेज म्यूजिक में एक गाना बजा रहा हूं जो कि रॉन्गफुल है, बहुत तेज म्यूजिक में बजाना, बट जिस रूम में मैं गाना बजा रहा हूं वो रूम साउंड प्रूफ है, उसके बाहर आवाज नहीं जाती, तो ठीक है मैं बहुत अननेसेसरी साउंड में गाना चला रहा हूं which is wrongful, but किसी को ना ही डैमेज हो रहा है, ना ही लॉस हो रहा है, ना ही अनॉयंस कॉज हो रहा है। So this is not nuisance. तो न्यूसेंस के दो एसेंशियल्स होते हैं, फर्स्ट वन is वो एक गलत हरकत होनी चाहिए एंड वो जो हरकत है उसकी वजह से डैमेज भी हुआ रहना चाहिए। Clear? Okay, so I guess आपको ये बेसिक चीजें क्लियर है। हम अब बात करते हैं कि न्यूसेंस के कितने टाइप्स होते हैं। सो न्यूसेंस के टोटल दो टाइप होते हैं, public nuisance and private nuisance. अब पब्लिक न्यूसेंस क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल हम जब एक बार डेफिनेशन पढ़ते हैं इसका, it is a crime and it implies the interference with the right of general public. So ऐसा कोई न्यूसेंस जब हम क्रिएट करते हैं जो कि जनरल पब्लिक के राइट uh, को इंज्योर करे, तब हम पब्लिक न्यूसेंस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने बीच मेन रोड को खोद दिया, this is public nuisance, क्योंकि अब लोगों को वहां पे ट्रैफिक जैम होगा, लोगों को वहां पे आने जाने में परेशानी होगी और बहुत लोगों को होगी, किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल को नहीं होगी। So this is public nuisance. For example मैं गार्डन की किसी प्रॉपर्टी पे कुछ न्यूसेंस वाली हरकतें कर दिया तो ये पब्लिक न्यूसेंस हुआ। बट यहीं पे जब बात आती है प्राइवेट न्यूसेंस की, which is a person's use और enjoyment of his property is ruined by another. जब हम किसी के प्राइवेट प्रॉपर्टी के एंजॉयमेंट के राइट के राइट को हम हिंडर करते हैं या इंज्योर करते हैं, तब हमारा होता है प्राइवेट न्यूसेंस। फॉर एग्जाम्पल, मैं किसी के घर के, मेरा घर है जिसके किसी के दीवार से जुड़ा हुआ है और मैं अपने रूम में बहुत तेज गाना चला रहा हूँ, इसको डिस्टर्बेंस हो रहा है, कुछ ठोका पीटी का काम कर रहा हूँ या मैं ऐसा काम चालू कर दिया जिसकी वजह से बगल वाले को प्रॉब्लम होगा, तो ये न्यूसेंस हो गया। तो ये प्राइवेट न्यूसेंस है। तो पब्लिक न्यूसेंस और प्राइवेट न्यूसेंस दो टाइप के न्यूसेंस होते हैं। क्लियर? आई गेस यहां पे ज्यादा आप लोगों को डाउट नहीं होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं डिफेंसेस अगेंस्ट न्यूसेंस। न्यूसेंस के अगेंस्ट हमें कौन कौन सी डिफेंसेस मिलती है, राइट? सो न्यूसेंस के अगेंस्ट जो सबसे पहला डिफेंस हमको मिलता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। If a person continues an activity on a piece of land for 20 years, he acquires a prescription to continue the activity in the future. अब इसका मतलब क्या है? फॉर एग्जाम्पल, मैं एक लोकल एरिया में रह रहा हूं या कहीं मैं शिफ्ट हुआ एंड वहां पे रहने गया, एंड वहां मेरा शिफ्ट होने के बाद मुझे पता चला मेरे बगल का रूम वाला जो बंदा है वो कारपेंटर है और एनी टाइम अपना काम वो अपने रूम में करते रहता है। ठोका पीटी की बहुत आवाज आती है मेरे रूम में, तो मैंने उसके अगेंस्ट केस फाइल किया न्यूसेंस का कि इसका इसकी वजह से मैं अपने रूम में शांति से रह नहीं पा रहा हूं। अब यहां पे दो केसेस आएंगे। पहला केस कि क्या वो कारपेंटर वहां 20 साल से ज्यादा काम कर रहा है। अगर वो कारपेंटर वहां 20 साल से ज्यादा काम कर रहा होगा देन वो न्यूसेंस के अंडर नहीं आएगा, क्योंकि 20 इयर्स या 20 इयर्स से ज्यादा कोई उस एक्ट को कैरी करते रहता है तो फिर उसके अगेंस्ट हम न्यूसेंस का एक्शन नहीं ले सकते। बट अगर वो कारपेंटर 20 साल से कम से टाइम से वहां काम कर रहा है तो हम वहां पे न्यूसेंस का एक्शन ले सकते हैं। क्लियर? एंड सेकंड जो डिफेंस आता है, if an act is authorised by the statutory authority then it will be a complete defence and act would not qualify for nuisance. तो आप लोगों ने देखा होगा रोड बनाने के लिए, ब्रिज बनाने के लिए, नाली के पाइपलाइन डालने के लिए हम क्या करते हैं, कई बार जो नगर पालिका वाले लोग हैं उन लोग रोड को खोद देते हैं, ट्रैफिक को रोक देते हैं, बट इस टाइप की चीजें स्टैट्यूटरी अथॉरिटी के द्वारा वैलिडेटेड है, उन्होंने इसके लिए उन्हें राइट दिया है, उनको इसका उन्होंने ऑथराइज किया है। तो इस टाइप की चीजें जब होती है तो न्यूसेंस कॉज नहीं होता। क्लियर? सो ये दो मेन डिफेंसेस हैं जो हमें न्यूसेंस के अगेंस्ट मिलते हैं। सो आई होप यहां पे आपको एक ओवरऑल आइडिया क्लियर हो चुका होगा कि न्यूसेंस क्या होता है, राइट? एक बार मैं आपके कमेंट्स पढ़ लेता हूं। मैलफिजेंस न्यूसेंस में डिफरेंस क्या हुआ? Okay, see malfeasance is a totally different thing, clear? वो नेग्लिजेंस में आता है, nuisance is a different thing. Nuisance में हम किसी के प्रॉपर्टी के राइट को एंजॉय करने से रोकते हैं, मैलफिजेंस इज लाइक दोनों में कोई रिलेशन नहीं है, इस वजह से ये थोड़ा क्लियर आउट नहीं है। ओके, सो अब हम कुछ क्वेश्चंस देखते हैं जिससे आपको शायद और ज्यादा क्लैरिटी मिले। तो पहले आप प्रिंसिपल रीड करो एंड फैक्ट रीड करो, देन क्वेश्चन सॉल्व करो। Try this.
आप पंकज, मेरे जो टेलीग्राम के लेक्चर के जो मेरे वीडियो के लेक्चर के नोट्स हैं वो मेरे Telegram Channel पे मिल जाएंगे एंड हर चैप्टर के बाद वो नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। फॉर एग्जाम्पल आज ये इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है, so I will provide you my notes there. Shaila, इस हिसाब से हमको फिर प्रिंसिपल देखना होगा कि क्वेश्चन का प्रिंसिपल एक्चुअल में है क्या। अगर principle is about public nuisance तो फिर हम ऑप्शन दूसरा मार्क करेंगे, अगर प्रिंसिपल प्राइवेट न्यूसेंस के अकॉर्डिंग होगा तो हम दूसरा ऑप्शन मार्क करेंगे। Okay, so clear, I guess आप लोगों ने रीड कर लिया होगा प्रिंसिपल एंड फैक्ट्स को। चलो हम रीड करते हैं। सो प्रिंसिपल का कहना है unlawful interference with a person's use और enjoyment of his premises is a civil wrong and forbidden by law. हमारा जो फैक्ट है वो क्या कहता है? Rama Rao's neighbour was running a small printing establishment in his house, though it created a lot of ruckus at times. The neighbourhood found it tolerable. Clear? ये लाइन को हमें यहां पे ध्यान देनी है। Neighborhood found it tolerable. One day, Rama Rao's aged father came to his house to convalesce, uh, to convalesce after a major operation. Now, uh, he found the noise intolerable. Rama Rao took up the matter with his neighbor and the latter refused to oblige him. As a result, Rama Rao's father died on account of the irritation. Rama Rao filed a suit to close the press. Clear? अब हम पढ़ते हैं कि यहां पे ऑप्शंस क्या क्या कहता है। एक बार आप लोग अपने आंसर्स बताओ। Okay, so IP Singh option A, Ankesh option D, stop spamming, Ruchi option B, Sudhanshu option A, Shweta option B. Okay right, चलो रीड करते हैं ऑप्शंस क्या क्या है। सबसे पहले ऑप्शन ए देखते हैं। Rama Rao would win because his neighbour interfered his in his right to relax in his own house. See, यहां पे ये जो to relax in his own house वाला केस है, ये यहां पे गलत हो जाता है। ये चीज कहीं पे इस पैसेज में बात नहीं की है अपने हाउस में रिलैक्स करने के लिए। सो एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, तो हमें पता है कि हमें पैसेज में एक्स्ट्रा ऑप्शन यूज नहीं करना होता। ऑप्शन ए यहां पे गलत आंसर है। चलो ऑप्शन डी देखते हैं, ऑप्शन बी देखते हैं। पहले बहुत लोगों ने ऑप्शन डी भी दिया है, ऑप्शन बी भी दिया, ऑप्शन बी देख लेते हैं। Rama Rao would win because his neighborhood neighbor did not oblige him even after knowing the serious condition of Rama Rao's father.
Like okay, but क्या ये प्रिंसिपल से रिलेटेड है? Is there anything related to nuisance कि रामाराव जीत जाएगा क्योंकि उसने ऑब्लाइज नहीं किया जानने के बाद भी? इस टाइप की कुछ चीज के बारे में हमने बात नहीं की, ना ही क्वेश्चन में ना ही पैसेज में। That's why option B is again wrong. Option C देखते हैं। Rama Rao would would lose because his neighbor need not take the take into the individual problems of every neighbor around. See, Rama Rao uh, हार जाएगा, रीजन क्या है? Because his neighbor need not take into the individual problems of every neighbor around. Clear? So option C थोड़ा सा सही लग रहा है, इसको हम स्टैंड बाय में रखते हैं। ऑप्शन डी देखते हैं। Rama Rao would lose because his father's condition made him a sensitive plaintiff. Clear? And यहां पे दिया गया है कि the neighborhood found it tolerable, right? The neighborhood, तो यहां पे पैसेज में डायरेक्टली स्टेटेड है कि नेबरहुड को वो चीज टॉलरेबल लगती थी। That means वो बिल्कुल भी रॉन्गफुल एक्ट नहीं था क्योंकि इसकी वजह से किसी को भी अनॉयंस नहीं हो रहा था। अब कोई ऐसा आदमी आके ऐसा काम करे जिसके लिए वो चीज अलग हो जाए तो हम हर किसी पे ध्यान नहीं दे सकते, राइट? इस वजह से ऑप्शन डी हमारा जो है सही हो जाएगा। ऑप्शन सी के सही, सही नहीं होने का रीजन क्या है? C, option C totally wrong बिल्कुल नहीं है, ऑप्शन सी थोड़ा सा सही है, but option D proper fact हमें बताया गया है जो पैसेज में दिया हुआ है, राइट? सो I hope ये क्वेश्चन आप लोगों को क्लियर है। अब सेम इसी से मिलता जुलता एक क्वेश्चन है ये, जो कि सिर्फ फैक्ट्स एंड कुछ सिचुएशन अलग है बट कॉन्सेप्ट यहां पे सेम यूज होगा। So you have to solve this question as your homework. Clear? Good. अब इस वाले क्वेश्चन को आप एक बार सॉल्व करो। Guys, stop spamming. Okay, uh, this one is your question, last one was homework. Good, okay, try this one. यार लूसेंट के रेलेवेंट टॉपिक्स के लिस्ट में सेंड कर दूंगा टेलीग्राम पे, उस पे अलग से वीडियो की जरूरत नहीं है। And see, I am planning a lecture for legal maxims. जो भी इंपॉर्टेंट लीगल मैक्सिम्स हमारे यूज होते हैं लीगल के सेक्शन में, उस पर एक इंडिविजुअल वीडियो मैं प्लान करूंगा। So that will be a very important video, then do watch that.
So what are your answers? Okay, Ankesh, we are having, uh, consistent lectures on Sundays and Wednesdays. Okay. Ananya, I have already made a video on the best strategy to prepare current affairs for CLAT, so you can do watch that also. Okay, so चलो आंसर्स बताओ। I hope आप लोगों ने रीड कर लिया होगा। प्रिंसिपल क्या कहता है? An act which has been consented to cannot later be claimed to be a nuisance. Okay, YS option A, Ruchi option C, good. Let's see कौन सा ऑप्शन सही है। Okay, uh, Pankaj, you have to read national news, international news and, uh, front page also. Suyashi option B, Nishtha Mittal option C. Okay, Sudhanshu question पूछो, I'll reply you. Okay, चलो सबसे ज्यादा आंसर्स आए ऑप्शन सी को लेके, दो आंसर्स है option A and option B के लिए। चलो ट्राई करते हैं। फैक्ट क्या कहता है कि हैरी एक मिडिल एज्ड बैंकर है जो कि भुक्खड़ स्ट्रीट में रहता है। रॉन जो है वो एक फर्नीचर का बिजनेस चलाता है जो कि हैरी को, हैरी को, हैरी के लैंड ओनर को जाता है एक फ्लैट रेंट पे लेने के लिए। लैंड ओनर जो है वो stipulate that the new tenant must get the consent of the existing tenants order to do so. So that means क्या है, हैरी नाम का एक बंदा भुक्खड़ स्ट्रीट में रहता है, रॉन नाम का एक आदमी जो कारपेंटर का काम करता है या फर्नीचर का बिजनेस करता है, वो जाता है हैरी के लैंड ओनर के पास, उससे पूछता है कि मुझे एक घर रेंट पे चाहिए, एंड उसका ओनर बोलता है कि तुमको पहले से रहने वाले आदमी से पूछना होगा। Then the fact is stating that Ron ने है सारे सिग्नेचर्स ले लिए हैरी के भी, एंड उसने अपना शॉप अलाउ कर दिया सेटअप करने के लिए। Within a couple of days, he shifts his workmen and materials into the flat and they start building the furniture there itself. Harry is extremely unsettled by the noise which lasts for almost 12 hours every day. So यहाँ पे यही वाला केस आ रहा है कि उसने कंसेंट लिया है, बट क्या अब ये न्यूसेंस होगा या नहीं होगा। चलो हम सीधा ऑप्शंस पे आते हैं। ऑप्शन ए जिसपे सबसे कम जवाब आया गया है, जब सबसे कम लोगों ने ऑप्शन ए मार्क किया, लेट्स सी ऑप्शन ए क्या कहता है। Harry should not have signed the papers knowing that Ron has a furniture business and will now have no remedy.
That means, ठीक है, क्लेम करेगा या नहीं पूछा गया है। हैरी क्या कर सकता था, क्या नहीं कर सकता था, क्या उसने किया, क्या उसको करना चाहिए था, डजेंट मैटर। सो ठीक है, हैरी जो करने वाला था वो सही चीज है, बट हमको उससे फर्क नहीं पड़ता। हमको ये बताना है कि वो क्लेम कर सकता है या नहीं कर सकता। So option A is rejected. अब देखते हैं ऑप्शन डी जिसपे सबसे कम रिप्लाई आया है, none of the above. So सबसे कम आया तो चलो इसको भी एग्जिट कर देते हैं। Now option B and C दोनों में बराबर बराबर आए हैं, सी देखते हैं। Harry can successfully sue Ron since he had merely consented to business in the ordinary sense on sale and purchase and not to the workshop. Ron's business became a nuisance only when it was converted into a workshop. Okay. Option C भी ठीक लग रहा है, स्टैंड बाय में रखते हैं। ऑप्शन बी देखते हैं। Harry has no claim since the workshop is a part of Ron's business to which he had consented. Okay. Option B और सी में छोटा सा डिफरेंस है। ऑप्शन बी के गलत होने का रीजन क्या है? रॉन ने सारे सिग्नेचर्स लिए थे, बट रॉन ने जो सिग्नेचर लिया था वो बिजनेस का लिया था, एंड यही चीज ऑप्शन सी में दिखा गया है। करेक्ट श्वेता, ऑप्शन सी में हमारा सही आंसर होने का रीजन क्या है? क्योंकि इसने जो सिग्नेचर लिया था वो बिजनेस का था, एंड कोई भी आपसे पूछेगा कि मैं यहां पे अपना बिजनेस चलाऊंगा, so that will be about sale and purchase. Workshop हमारे बिजनेस के अंदर नहीं आएगा। क्लियर? सो वर्कशॉप वाला पार्ट यहां पे गलत हो गया। Option C is the correct answer. Quantitative aptitude की क्लासेस धीरे धीरे शुरू होंगी। सी धीरे धीरे सारी चीजें आपको मिलने लगेंगी, बट थोड़ा सा पेशेंस रखो। अभी हम जैसे legal reasoning कर रहे हैं इसी तरीके से हम क्वांट्स भी करेंगे, then will do everything. Okay, एड्यूरेव for CLAT prep, सी एड्यूरेव का मुझे कोई आइडिया नहीं है। ओके गुड, सो ये हमारा आंसर होगा option C, and the reason is उसने बिजनेस का सिग्नेचर लिया था ना कि वर्कशॉप का। क्लियर? गुड। अब हम अपने इस आज के इस वीडियो का जो मेन पर्पस है उस पे आते हैं, जिस वजह से आज के इस लेक्चर को मैं इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट बोल रहा हूं एंड जो जो चीजें हमें आज पढ़नी वो। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको स्ट्रिक्ट लायबिलिटी बताऊंगा, then absolute liability बताऊंगा, then vicarious liability बताऊंगा। फिर हम आज मैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज लेके आया हूं, क्योंकि जैसे ही मेरा ध्यान गया कि मुझे स्ट्रिक्ट लायबिलिटी और एब्सोल्यूट लायबिलिटी आप लोगों को समझाना है, मेरे माइंड में सबसे पहला जो चीज आया वो था एक पीवाईक्यू। सो वो आज मैं आपके लिए लेके आया हूं। We will do that here. Clear? Okay. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि स्ट्रिक्ट लायबिलिटी क्या होता है। The principle of strict liability is no fault principle, wherein the defendant is held liable for the wrongful act committed regardless of committing it unintentionally. So अगर मैं आपको करूं कि आपको एक ऐसी सजा मिल रही है जिसके लिए आपने गलती नहीं की है, तो आपको अजीब लगेगा, राइट? बट स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का रूल ही ये कहता है कि आपको उस चीज के लिए सजा मिलेगी जो आपने अनइंटेंशनली नहीं किया, अनइंटेंशनली किया है।
तो इसीलिए इस रूल को हम कहते हैं no fault liability. Strict liability के रूल को हम नो फॉल्ट लायबिलिटी के नाम से भी जानते हैं। इसका एग्जाम्पल मैं पहले आपको बताऊंगा, पहले हम इसके एसेंशियल्स देख लेते हैं। The defendant must have brought a dangerous thing on his property. So see, strict liability होने के लिए डेंजरस थिंग का होना जरूरी है। तो इसका एक केस लॉ है जो कि हमको अभी आगे पढ़ना है, which is Rylands versus Fletcher. इस केस लॉ को मैं आपको अभी समझाता हूं, जिसके साथ मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल्स भी देते जाऊंगा। सो रायलैंड्स वर्सेस फ्लेचर में होता क्या है, जो एक अपने जमीन में एक व्यक्ति जो है वो रेजर्वायर बनाता है, that means पानी की टंकी बनवाता है एक बहुत लार्ज स्केल में, क्लियर। एंड उसको जो कॉन्ट्रैक्टर वो हायर करता है उसको आइडिया नहीं रहता कि इस रेजर्वायर के नीचे एक शाफ्ट है। तो जैसे ही वो इस रेजर्वायर में पानी भरता है तो वो शाफ्ट वहां पे फट जाता है एंड इस वजह से पानी जो है वो बगल वाले के जमीन में भर जाता है और उसके यहां बाढ़ आ जाती है। सो सी, रेजर्वायर इसने अपनी जमीन में बनवाया, इंटेंशन इसका नहीं था कि उसके घर पे मुझे बाढ़ लाना है, ना ही इसने कुछ गलती की, बट स्टिल जो अपना ओनर था उस लैंड का वो लायबल होगा। इसका रीजन क्या है? इसी वजह से स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का यहां पे रूल आया। सो, अब मैं आपको स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के एसेंशियल समझाता हूं। वो एक डेंजरस थिंग अपने लैंड में लाया हूं। सो रायलैंड्स वर्सेस फ्लेचर केस में जो उसने रेजर्वायर बनाया था वो एक बहुत लार्ज साइज का था। रेजर्वायर हमेशा बहुत बड़े साइज का होता है। सो, इस वजह से वो एक डेंजरस थिंग थी, अननेचुरल नॉन नेचुरल थिंग था। फॉर एग्जाम्पल, अगर वो अपने अपने जमीन में एक पानी की टंकी रख देता, उसमें वो पानी भरता, फॉर एग्जाम्पल 500 लीटर की पानी की टंकी वो रख देता। अब उस 500 लीटर के पानी के टंकी के फटने की वजह से अगर बगल वाले के घर में पानी चल देता तो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी नहीं होता। उसने रेजर्वायर बनाया था, इस वजह से वो डेंजरस थिंग था, इस वजह से उसको liability. Clear? Bhopal gas tragedy इसका एग्जाम्पल नहीं है, उसके हम आगे पढ़ेंगे। Clear? Good. So see, second जो हमारा एसेंशियल है वो है the dangerous must the dangerous thing must have escaped the bounds of the said property. अब इसका मतलब क्या है कि एस्केप होना चाहिए, मेरे प्रॉपर्टी के अंदर जो डेंजरस थिंग मैं लेके आया हूं उसका एस्केप होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल उसने जो रेजर्वायर बनाया है वो ठीक है, वो फट गया, बट पानी उसके प्रॉपर्टी के अंदर ही रहा, वहां से बाहर नहीं निकला। इस केस पे स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का प्रिंसिपल अप्लाई नहीं होगा। So first thing is dangerous thing होनी चाहिए। सेकंड एसेंशियल is जो प्रॉपर्टी है उससे एस्केप होना चाहिए। ओके, uh, पानी की टंकी से पानी जाता तो भी डैमेज तो होता ही साथ वाले को। सी, डैमेज डेंजरस थिंग नहीं है ना, राइट? पानी की टंकी से अगर पानी जा रहा है but it is not dangerous thing, it's normal use. यहां पे डेंजरस थिंग होना जरूरी है जिसके थ्रू बहुत बड़ा लाइक हार्म कॉज हो सके।
या अंकेश, भोपाल गैस ट्रेजेडी जो है वो एब्सोल्यूट लायबिलिटी है, जिसके बारे में जो हमारा सेकंड टॉपिक जो है एब्सोल्यूट लायबिलिटी उसमें हम पढ़ेंगे। सो या भोपाल गैस ट्रेजेडी जो है वो इसके एब्सोल्यूट लायबिलिटी है and no need to spam. Option third जो हमारा थर्ड एसेंशियल है, that is the escape thing must have done some harm. For example, मेरे रिजर्वायर से पानी छूटा, मेरे प्रॉपर्टी को उसने एस्केप, एस्केप भी किया, बट बगल वाले का कुछ डैमेज ही नहीं हुआ, तो किस बात की स्ट्रिक्ट लायबिलिटी? सो तीन चीजें यहां पे बहुत ज्यादा जरूरी है। First thing is the defendant must have brought a dangerous thing on his property, that means dangerous thing होना चाहिए, वो प्रॉपर्टी से एस्केप करना चाहिए एंड then वो कुछ हार्म भी उससे कॉज होना चाहिए। क्लियर? सो I hope यहां पे आपको स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का प्रिंसिपल एंड एसेंशियल आपको क्लियर है, राइट? अब हम करते हैं एक इंपॉर्टेंट केस लॉ जो कि हमने कर लिया, ऑलमोस्ट the defendant का फॉल्ट नहीं था फिर भी वो लायबल था। क्लियर? अब कुछ एक्सेप्शंस जिस केस में स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का प्रिंसिपल फॉलो नहीं होता। तो our first exception is if the caused if it if it is caused due to the fault of the plaintiff, that means if the plaintiff is the wrongdoer. So इसका मैं एक एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जांपल, uh, जो मैंने अपने प्रॉपर्टी में कुछ गलत चीज लेके आया, डेंजरस थिंग मैं लेके आया एंड वो डेंजरस थिंग मेरे प्रॉपर्टी से एस्केप कर गई, बट वो एस्केप प्लेंटिफ की वजह से हुआ था, इस केस में स्ट्रिक्ट लायबिलिटी नहीं होगा। क्लियर? सो अगर प्लेंटिफ की वजह से उसको लॉस हो रहा है या जो एस्केप हो रहा है डेंजरस थिंग का वो प्लेंटिफ की वजह से हो रहा है, तो फिर यहां पे मेरी स्ट्रिक्ट लायबिलिटी नहीं होगी। ओके, सेकंड जो चीज है वो है if the reason for harm to the plaintiff was an act of God. For example, मैंने रिजर्वायर बनाया एंड सडन अर्थक्वेक की वजह से वो टूट गया, सो इस केस में स्ट्रिक्ट लायबिलिटी नहीं होगा, राइट? क्योंकि ये एक्ट ऑफ गॉड था। तो पहला हमारा एग्जाम्पल ही दे रहा था सुयशी, ओके। एंड uh, घर में गन रखा जाए तो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी अप्लाई होगा क्या? सी, गन अगर एस्केप कर जाए, उससे डैमेज हो जाए, सो will see कि उससे क्या होता है। फिर तो जब वो किसी को लगेगा, कोई ऐसा चीज नहीं ना गन की अपने आप चल जाए, राइट? थर्ड हमारा केस है volenti non fit injuria, that means उस आ, उस रेजरवायर के लिए जो हमारा पड़ोसी है उसने खुद कंसेंट दिया था कि इसको बनवा लो, इस केस में भी स्ट्रिक्ट लायबिलिटी नहीं होगी। क्लियर? भी अगर डेंजरस पेट है तो वो एस्केप नहीं हुआ पर हम गए वहां तब अटैक हुआ, तो फिर स्ट्रिक्ट लायबिलिटी नहीं होगा। ये एग्जैक्ट क्वेश्चन मैंने ट्रेसपास वाले टॉपिक में कराया है, सो अगर आपने ट्रेसपास वाला लेक्चर देखा होगा तो ये चीज आपको समझ आ जाएगा। Okay, third thing is cause of the accident was the third party. For example, मैंने रेजरवायर बनाया एंड मेरे प्रॉपर्टी के अंदर वो अच्छे से, बट कोई तीसरा बंदा आया और उसने उसके साथ छेड़खानी की, फिर वो तो फट गया या उसके वजह से वो टूट गया तो और बगल वाले को लॉस हुआ तो मेरे स्ट्रिक्ट लायबिलिटी नहीं होगी, क्योंकि ये काम किसने किया है, थर्ड पार्टी ने किया है। एंड फोर्थ जो हमारा एक्सेप्शन है वो है the act was done under the authorisation from state authority. For example वो रिजर्वायर या वो जो पानी की टंकी हमने बनाई है उसको स्टेट ने बोला था, स्टेट ने ऑथराइज किया था कि वो चीज तुम बनाओ, इस केस में स्ट्रिक्ट लायबिलिटी हमारे ऊपर नहीं होगी। Clear? Good. So I hope यहां पे एक्सेप्शंस आपको क्लियर है। एक बार मैं रिवाइज करा देता हूं। Plaintiff is the wrong doer एक एक्सेप्शन है, act of God is another exception, volenti non fit injuria, accident का कॉज थर्ड पार्टी था, and fifth one is statutory authority. And ये सारे डिफेंसेस मैंने आपको अपने पहले लेक्चर में बता दिया है कि इनका मतलब क्या होता है। सो I hope आपको ये चीज क्लियर है। ओके चलो, बट इसी के साथ एक कॉन्सेप्ट आता है एब्सोल्यूट लायबिलिटी का, जो कि स्ट्रिक्ट लायबिलिटी से ही रिलेटेड है। सो सी हुआ क्या, एमसी मेहता नाम के एक बहुत बड़े एनवायरमेंटलिस्ट हैं जिनके नाम पे बहुत सारे केसेस हैं। तो श्रीराम नाम की एक कंपनी थी, उसने उसकी वजह से एक काफी बड़ा हार्म हुआ था, उस पर इन्होंने केस किया था एंड उस केस के थ्रू एब्सोल्यूट लायबिलिटी का प्रिंसिपल हमारे सामने आता है। एंड इसके अकॉर्डिंग क्या होता है, एब्सोल्यूट लायबिलिटी का जो प्रिंसिपल है is exactly same as strict liability. Absolute liability और स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में कुछ अंतर नहीं है एक्सेप्ट इस चीज का कि हमने स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में चार पांच डिफेंसेस पढ़े, एक्सेप्शन पढ़े, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। एंड इसको लाने का रीजन भी यही था। क्या रीजन यही था? क्या होता था जब कुछ भी इंडस्ट्री की वजह से हार्मफुल, जैसे भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, भोपाल गैस ट्रेजेडी में कई बार उस टाइम पे ऐसा क्या होता था कि स्ट्रिक्ट लायबिलिटी को यूज करके उन लोग बच जाते थे, एक्सेप्शंस को यूज करके कि किसी थर्ड पार्टी का इंटरफेरेंस था बट उसे हार्म तो बहुत बड़ा हुआ है। तो इंडिया का ये रूल है, इंडिया के सुप्रीम कोर्ट ने इस रूल को लाया एब्सोल्यूट लायबिलिटी। ये फॉरेन से नहीं आया law of torts में, इसको इंडिया ने ही ऐड किया है, राइट। सो एब्सोल्यूट लायबिलिटी के अंडर जब ऐसा डेडली कोई इंसिडेंट या ट्रेजेडी होता है, जनरली हम इसे यूज करते हैं इंडस्ट्रीज के केस में, उस केस में हम एब्सोल्यूट लायबिलिटी अप्लाई करते हैं, उनको कोई एक्सेप्शन नहीं दिया जाता, सारी चीजें स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के फॉर्म में अप्लाई होती है। Clear? In case third party has done harm to reservoir in our absence and we don't know about it and the water reservoir flow out in neighborhood, then are we liable for it? See, जान रहे हैं नहीं जान रहे हैं डजंट मैटर, अगर वो चीज थर्ड पार्टी की वजह से हो रही है सो हम लायबल नहीं होंगे। Okay, so see absolute liability का परफेक्ट एग्जांपल है Bhopal gas tragedy case and Shriram fertilisers वाला जो केस था वो वाला केस। भोपाल गैस ट्रेजेडी में यूनियन कार्बाइड थी, एमसी मेहता ने इसके अगेंस्ट में किया था, सो ये एक इंपॉर्टेंट नाम है। एंड एब्सोल्यूट लायबिलिटी और स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में कुछ अंतर नहीं है एक्सेप्ट एब्सोल्यूट लायबिलिटी में हमारे पास कोई एक्सेप्शन नहीं होता, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। ओके भैया, लायबिलिटी में रेस इप्सा लॉक्विटर भी लग सकती है क्या? रेस इप्सा लॉक्विटर लायबिलिटी में, okay see res ipsa loquitur is a different thing.
तो यहाँ पे उस चीज का कोई यूज नहीं है, वो हमने जो पिछला वाला टॉर्ट पढ़ा था उसमें मैंने बताया था। यहाँ पे उसका अभी एज सर्ट कोई एज सर्टेन इसमें यूज यहाँ पे आने नहीं वाला है। क्लियर? गुड। अब हम पढ़ते हैं एक तीसरी लायबिलिटी के बारे में, बट उससे पहले एक क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत ज्यादा important question, which is a PYQ. तो पहले आपको रीड करना होगा, या एक काम करते हैं, वाइकेरियस, आप लोग बताओ वाइकेरियस लायबिलिटी पहले कर ले या फिर पीवाईक्यू सॉल्व करें? Let's see आप लोग क्या चाहते हो। PYQ, PYQ, okay okay, so I guess almost हर किसी को पीवाईक्यू सॉल्व करना है। So let's see, this is the question which I was topic, uh, talking about. CLAT 2020 का ये पीवाईक्यू बहुत ज्यादा important. So okay, uh, defamation is also listed in listed in IPC, so why is it listed in torts also? Is it civil wrong or criminal wrong? See, defamation दो टाइप का होता है, civil defamation and criminal defamation. हमने जो टॉर्ट्स में पढ़ा वो हमारा सिविल डिफेमेशन था। जब हम लॉ ऑफ क्राइम पढ़ेंगे या क्रिमिनल लॉ पढ़ेंगे, there I'll talk, talk about defamation as a crime. Okay, cool. So इस पहले I guess, I guess आपको क्लियर है ये टेक्स्ट। तो चलो इसमें एक एक्स्ट्रा चीज यहाँ पे यूज होगी जिसके थ्रू हमें पैसेज प्रैक्टिस करने का भी एक आइडिया लग जाए किस तरीके से हम पैसेज प्रैक्टिस करते हैं। सो, आप लोगों को ये रीड करना है। This is polluters pay principle, जो कि एक एक्स्ट्रा चीज है, वो बहुत इजी चीज है, उसका उतना रोल नहीं है। Main role is of strict liability and absolute liability. तो पहले आप इस पैसेज को पढ़ो, then मैं पैसेज चेंज करूंगा। सो आपको जो तीसरा पैराग्राफ है वो आप रीड करोगे। Start reading.
So this is the third paragraph, इसको आप रीड करो। डन? नो शैला, एब्सोल्यूट लायबिलिटी का यही इंपॉर्टेंस है कि उसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। Done, okay, done, right. So I hope आप लोगों ने रीड कर लिया होगा। तो देखो यहां कहना क्या है, हम साथ में पढ़ते पैसेज एंड इससे आपको आइडिया लगेगा कि कैसे हम एक legal reasoning के पैसेज को सॉल्व करते हैं एंड मैं कैसे एक legal reasoning के पैसेज को सॉल्व करता हूं। So let's start. On 7th May 2020, a major leakage of styrene gas was reported from the plastics manufacturing plant of LG Polymer located on the outskirts of Visakhapatnam. The accident took place when the cooling system of polymers plant clogged due to the mismanagement of the factory workers and resulted in turning the city into a gas chamber. Okay. The gas which was le-, which, which leaked was styrene gas, which is a hazardous chemical under Rule 2E, entry 538 of Schedule 1 on the manufacture, storage and import of hazardous chemical rules 1989, जो भी रूल है।
सो, आप लोग अब ये नोटिस करना कि किस तरीके से मैं पैसेज को रीड करता हूँ एंड क्वेश्चन कैसे आंसर देता हूँ। सो, इससे आपको आइडिया लगेगा कि हम legal reasoning के पैसेज को किस तरीके से सॉल्व करते हैं। क्लियर? चलो हम पढ़ते हैं पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल के बारे में। The doctrine of polluter pay principle is well established principle of environmental law which places an obligation of compensating the damage to the people who are to reimburse it and also have the capacity to disperse it. Okay, the principle explicitly affirms that the person who damages or destructs the environment has the absolute obligation. Okay, so ये हमारा एक इंपॉर्टेंट लाइन है। इस तरीके से हमें अंडरलाइन करते हुए चलना है। जब भी हम रीड करते हैं हमें इंपॉर्टेंट लाइन को अंडरलाइन करते हुए चलना है। इन एनवायरो लीगल एक्शन यूनियन जो भी उसने रूल दिया है। सो, इसका कहना है जो भी एनवायरमेंट को डैमेज या डिस्ट्रक्ट करेगा उसको उसके लिए कंपेंसेट करना होगा। This is what polluters pay principle talks about. इससे ज्यादा कुछ नहीं है। तो पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल का कहना क्या है, जो भी एनवायरमेंट को डैमेज करेगा वो उसका पैसा देगा। That's it. Clear? अब हमारा सेकंड पैराग्राफ क्या कहता है, प्रिंसिपल ऑफ स्ट्रिक्ट लायबिलिटी, जो कि मैंने आपको समझा दिया है कि प्रिंसिपल ऑफ स्ट्रिक्ट लायबिलिटी होता क्या है, बट एक बार हम इसका प्रिंसिपल रीड कर लेते हैं। The principle of strict liability was established in the year 1868 in the case of Rylands versus Fletcher, जो कि मैंने आपको बताया है, जो कि अननेचुरल मैनर में जब किसी हजार्डस सब्सटेंस को रखा जाता है एंड उस सब्सटेंस का जब एस्केप होता है तब हम क्या करते हैं, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का वो रूल लगाते हैं। However the person is liable only when there is non natural use of land. The principle also restricts liability when the escape is due to act of strangers. देखो यहाँ पे एक्सेप्शन दिया हुआ है ना, जो जो मैंने आपको बताया था। Example of natural calamity which is also known as uh, like inevitable accident due to the person injured, that is plaintiff the wrongdoer, or when it happens with the consent of the person injured, which is volenti non fit injuria. So आपको ये चीज दिख रहा होगा कि किस तरीके से जो चीज मैंने आपको एक्सप्लेन किया अभी strict liability and absolute liability के सेक्शन में, एग्जैक्टली वर्ड टू वर्ड वो चीज हमें दी गई है CLAT 2022 के क्वेश्चन पेपर में। And 2022 is the same year जिस साल CLAT का पैटर्न चेंज हुआ था फ्रॉम 2019। सो आपको ये चीज दिख रहा होगा कि किस तरीके से हमारा पैसेज आता है, right? Ankesh, I warn you कि अभी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछो, then uh, उस टॉपिक पे बाकी के डाउट्स तुम पूछ सकते हो। ओके, सो चलो अब हम अपना थर्ड पैसेज पढ़ते हैं। ये क्या कहता है, principle of absolute liability. The absolute liability is a stringent form of strict liability. Is it a devoid or any uh, as it is devoid of any exception? जो कि मैंने आपको बताया था कि एब्सोल्यूट लायबिलिटी में कोई सा भी एक्सेप्शन नहीं होता है। That were mentioned under the earlier. For the first time MC Mehta इसके बारे में हिस्ट्री दिया गया है। सो, देखो अब आपको पता चल रहा होगा, फॉर एग्जाम्पल बिना एब्सोल्यूट लायबिलिटी या स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के पढ़े आप इस पैसेज को प्रैक्टिस करते तो आप तेजी से नहीं रीड कर पाते। रीजन क्या है, आपको आइडिया नहीं क्या होता है। यही मैं समझाना चाहता हूं कि legal reasoning में कुछ भी आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आपको एक बेसिक सा अंडरस्टैंडिंग भी हो जाएगा तो आप इस टाइप के पैसेजेस बहुत तेजी से पढ़ने लगोगे। इस वजह से हर चीज थोड़ी थोड़ी थ्योरी करनी जरूरी है, then practice करना है। सो ये ये चीजें हमें बताई गई है एब्सोल्यूट लायबिलिटी के प्रिंसिपल के बारे में। ओके, अब आप क्वेश्चन सॉल्व करो।
ओके, फर्स्ट का D. Second question, okay, Hyderabad broke its own record. First का डी, ओके डी, सेकंड का बी, ओके। सो फर्स्ट का डी एंड सी बहुत ज्यादा आ रहा है, लेट्स सी। सेकंड का बी, ओके। सी CLAT में लीगल का सिलेबस फिक्स नहीं है, बट जो जो चीजें स्टैटिक है वो हमें करनी है, एंड जो न्यू लॉ है वो हम करंट लीगल नॉलेज के थ्रू कवर करते हैं। दैट्स वाई जब मैंने legal reasoning पे वीडियो बनाया कि कैसे प्रिपरेशन करना है, तो मैंने सारे टॉपिक्स मेंशन किए एंड लास्ट में मैंने मेंशन किया था कि current legal knowledge is also important. That's why you have to keep on doing sectional test and mocks. चलो अब क्वेश्चन करते हैं। सो क्वेश्चन का कहना है कि will the company LG Polymers will be liable और नॉट। एक बार फिर से रीरीड करो कि पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल के लिए वो लायबल होगी या नहीं होगी। क्या उसकी वजह से एनवायरमेंट को डैमेज हुआ? हाँ हुआ, बस इससे ज्यादा कुछ चीज जरूरी नहीं है पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल के लिए लायबल करने के लिए। अब यहां पे जो नेक्स्ट चीज आती है वो है principle of absolute liability. The enterprise can't claim that the harm has not been caused due to negligence or that it had taken place या फिर reasonable precautions. Dangerous और hazardous activity. So see, यहां पे मैं आपको बता रहा हूं, अगर हम ये चीज पहचान गए कि ये एब्सोल्यूट लायबिलिटी है या नहीं है, अगर कोई भी चीज एब्सोल्यूट लायबिलिटी है तो वो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी डेफिनेटली होगी, क्लियर। बट अगर कोई चीज स्ट्रिक्ट लायबिलिटी है तो जरूरी नहीं वो चीज एब्सोल्यूट लायबिलिटी भी हो। क्यों? क्योंकि अगर कोई चीज स्ट्रिक्ट लायबिलिटी है तो उसमें एक एक्सेप्शन आ जाएगा, बट अगर उसमें एक्सेप्शन नहीं है तो वो एब्सोल्यूट लायबिलिटी बनेगी। सो अब हम ये पहचानते हैं क्या ये एब्सोल्यूट लायबिलिटी है या नहीं है। For the first time in the case, this principle implies that whenever an enterprise is engaged in any dangerous or hazardous activity. क्या एलजी पॉलीमर एक हजार्डस केमिकल के लिए काम करती थी? बिल्कुल करती थी। सो यहां पे हमारा एब्सोल्यूट लायबिलिटी का प्रिंसिपल काम आएगा। सो, क्योंकि एब्सोल्यूट लायबिलिटी और पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल हमारा अप्लाई हो चुका है तो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी होगा ही होगा। सो, फर्स्ट का हमारा जो आंसर है वो है ऑप्शन डी। क्लियर? सो यहां पे हमने कौन कौन सी चीजें यूज की? पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल जो कि बहुत ज्यादा इजी चीज है, कुछ उसमें ऐसा था नहीं। एब्सोल्यूट लायबिलिटी हमने खोजा, क्योंकि एब्सोल्यूट लायबिलिटी है तो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी भी होगा ही होगा। क्लियर?
As per the polluter pays principle, LG Polymers will be liable to pay. ये आपको बताना है। सेकंड का आप लोग बोल रहे हैं ऑप्शन बी, सी। ऑप्शन ए एक बार देखते हैं, ऑप्शन ए क्या कहता है, amount of money for restoration of environment only, बिल्कुल नहीं। Option C compensation to the victims, बिल्कुल नहीं, क्योंकि पैसेज में डायरेक्टली स्टेटेड है कि दोनों चीजें करने की जरूरत है। सो सी, अगर आप पैसेज को ध्यान से पढ़ते हो तो CLAT में legal reasoning का पैसेज जो है वो उतना ज्यादा टफ होता नहीं, ये चीज आपको इसे समझ में आ रहा होगा। सो अननेसेसरली बर्डन लेने की जरूरत नहीं है। CLAT का क्वेश्चन उतना टफ नहीं होता जितना हम सोचते हैं या जितना हमें मॉक टेस्ट में दिखाया जाता है। इसीलिए मैं आपको यह कहता हूं कि आप पीवाईक्यू का प्रिंट आउट निकलवा के रख लो 2020 के बाद का, 2020, 2021, 2022, 2023 एंड 2024, ये 5 साल के पीवाईक्यू एनी टाइम अपने साथ रखो। कभी भी आपको डिमोटिवेशन फील हो रहा है तो सबसे बेस्ट सोर्स ऑफ मोटिवेशन है पीवाईक्यू सॉल्व कर लो। मैं ऐसे ही करता था, जैसे ही मुझे ये लगता था कि यार इस टाइप का क्वेश्चन मुझसे बन नहीं रहा है या इस टाइप की चीजें मुझसे हो नहीं रही है, ये टफ क्वेश्चन मुझसे नहीं लग रहा, मैं पीवाईक्यू ओपन करता था, उसको सॉल्व करता था, इजी से क्वेश्चंस दिखते थे, मुझे समझ में आता था कि ठीक है टफ क्वेश्चन मॉक में है, मुझसे नहीं बन रहा, अलग चीज है, CLAT में इतना टफ क्वेश्चन नहीं आने वाला है। So you have to be chilled out during your preparation, okay. So PYQ अपने साथ में रखो, जैसे ही आपको यह लग रहा है कि ये टफ क्वेश्चन नहीं बन रहा, इस टाइप के क्वेश्चन मुझसे नहीं बन रहे, स्कोर कम आ रहा है मॉक में, पीवाईक्यू उठाओ और दे दो। ओके गुड। तो ये थे हमारे दो इजी क्वेश्चंस। अब हम आते हैं एक्चुअल legal reasoning के क्वेश्चन में। इसको रीड करो। एक्स वाई जी कॉन्ट्रैक्ट मिसलेनियस सब होगा, पहले टॉर्ट्स तो हो जाने दो, आज ही के क्लास में मैं कॉन्ट्रैक्ट नहीं करा सकता। लेट्स सी इसका कितने लोग सही आंसर देते हैं। Ananya, ideal time to solve a legal passage is 1.5 to 2 minutes for reading the passage, 3 minutes to 3.5 minutes for solving the passage. क्योंकि legal reasoning में हमें क्वेश्चन सॉल्व करने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए पैसेज तेजी से पढ़ना होता है। मैं प्रॉपर, अभी तो हमारा एक कॉन्सेप्ट सेशन चल रहा है, जब मैं प्रॉपर पैसेज प्रैक्टिस के क्वेश्चन सेशन लाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअली कैसे सॉल्व किया जाता है। तब के जो पैसेजेस होंगे that I will solve with you in live session, तो आपको आइडिया लगेगा कि किस तरीके से मैं सॉल्व करता हूं पैसेजेस को, एंड इससे आपको इजी होते जाएगा। Okay, Nishtha option B, Y S option B, Anushka option D, okay, Kumar Ankesh option B, भाई एक बार में दिख जाता है मुझे। Ananya option B, okay, IP Singh option B. Let's see, बहुत लोग ऑप्शन बी बोल रहे हो, देखते हैं। A company ABC Limited operates an industrial chemical plant in the city of Azad Nagar. Due to an earthquake in July twenty twenty, uh, July, July 22, 2020, the valves of the reactors in the plant get damaged, due to which the operators could not properly transport the hazardous gas for chemical vaporization, resulting in the gas leakage. The gas leakage resulted in the death of 12 workers of the plant and also some people living nearby the plant. In this situation, in order to decipher the liability of ABC Limited, choose the best option. Okay. तो सबसे पहले वो ऑप्शन देखते हैं जिसको सबसे कम लोगों ने मार्क किया है, which is option A. ABC Limited can be held liable under principles of strict and absolute liability and polluters pay principle as well. Strict liability के अंदर भी हेल्ड करेंगे, एब्सोल्यूट के अंदर भी करेंगे, पॉल्यूटर्स पे के अंदर भी करेंगे। ओके, चलो तो इसको हम रखते हैं स्टैंड बाय मोड में, क्योंकि इसने तीनों को बोला है कि तीनों किया जा सकता है, बट हम बाकी ऑप्शन देखे बिना इसको नहीं मार्क कर सकते। ऑप्शन सी देखते हैं जिसके बारे में काफी कम लोगों ने आंसर दिया है, which is ABC Limited will not be held liable under any of the principle, which is clearly a wrong answer, क्योंकि पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल के अंदर तो वो किसी भी हालत में अप्लाई होगा। ऑप्शन डी देखते हैं, ABC Limited will be held applicable under strict and absolute liability principles, but principle of polluter pays will not be applicable in this situation. Clear? ABC Limited can be held liable under the polluter pays principle and the principle of absolute liability, but can be exempted under the rule of strict liability. And option A कहता है उसको तीनों के अंडर दिया जाएगा। So see, यहां भी जो केस आता है that is इजी सा क्वेश्चन था, जैसा सोचा था वैसा नहीं था। मैं अभी जस्ट टेंथ पास आउट किया हूँ, बस एडिटोरियल में दिक्कत आ रही है। कोई सजेशन? न्यूज़पेपर एडिटोरियल तो न्यूज़पेपर में आता है, read newspapers daily. So see, इन दोनों क्वेश्चन में एक बेसिक सा अंतर है। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि स्ट्रिक्ट लायबिलिटी को इंक्लूड करना है, इस क्वेश्चन में बोला है कि स्ट्रिक्ट लायबिलिटी को इंक्लूड नहीं करना है। सो, यहां पे हम स्ट्रिक्ट लायबिलिटी को क्यों इंक्लूड नहीं कर सकते? क्योंकि हमारे पास एक्सेप्शन नहीं है, राइट? हमारे पास कोई एक्सेप्शन इनको नहीं देना है, तो अगर कहीं पे एब्सोल्यूट लायबिलिटी आया तो हम स्ट्रिक्ट लायबिलिटी मार्क नहीं कर सकते। रीजन क्या है? स्ट्रिक्ट लायबिलिटी होने के लिए एक्सेप्शन की जरूरत है। सो, इस वजह से option B will be our correct answer, not option A. So आप सब लोगों ने इसका बहुत सही आंसर दिया है, option B is the right answer. Okay, next question करें। Again a legal reasoning question, fact based, fact पढ़ो एंड आंसर करो।
Ananya, for individual principal fact question मैंने एपी भारद्वाज की पीडीएफ अपने Telegram Channel पे दी हुई है, वहां से करो। And for passage based question you can solve sectional test from mock test of different coachings. Okay, so Malik option B, let's see. See, absolute liability is always strict liability का मतलब जब हम स्ट्रिक्ट लायबिलिटी से एक्सेप्शन हटा देते हैं तब वो हमारा बन जाता है एब्सोल्यूट लायबिलिटी। बट इसका मतलब ये नहीं कि उसको दोनों के अगेंस्ट हम उसके अगेंस्ट केस कर देंगे, केस तो किसी एक ही के अंडर होगा। Okay, vice option C, option C, Anushka option C, Nishtha option C. Okay, anyone else? ये भी इजी सा ही क्वेश्चन है I guess. Shweta option C, okay, IP Singh option C. यहां पे मैं एक फनी स्टोरी बताता हूं आप लोग को। Ruchi option C, okay, so mostly लोग ऑप्शन सी बोल रहे हैं एंड uh, मैं समझाऊंगा कि कौन सा ऑप्शन सही है, बट उससे पहले मैं ये बताता हूं कि uh, मैं जब CLAT के प्रिपरेशन करता था तो अपने फ्रेंड्स के बीच I was quite popular उस टाइप के ऑप्शंस मार्क करने के लिए जो ऑप्शंस लंबे होते थे। So what I used to do is used to do was, मैं जब भी कोई क्वेश्चन आंसर करता था तो जब मुझे उसका कोई आइडिया नहीं लगता था कि मैं किस ऑप्शन को मार्क करूं एंड मेरे अटेम्प्ट्स कम है बट मुझे अटेम्प्ट्स बढ़ाने हैं, तो मैं हर एक ऑप्शन के वर्ड्स गिनता था। ये ऑप्शन दो लाइन का, ये ऑप्शन दो लाइन का है, ये ऑप्शन एक लाइन का है, ये ऑप्शन चार लाइन का है, ये लंबा है, ये सही होगा। तो ये चीजें मैं कई बार ट्राई करता था, जरूरी नहीं है हमेशा सही हो। मैंने ये चीज नोटिस किया था कि दस में से सात से आठ केस में ये चीज सही हो जाता है। ये चीज मैं सजेस्ट नहीं कर रहा बट हाँ ऐसा होता है जनरली। चलो पढ़ते हैं फैक्ट को। X Y Z is a company operating, कहीं यही एक्स वाई जी तो नहीं जो लाइव क्लास में है, okay. A pesticide factory in the city of Rampur. On one day, due to the negligence of factory staff, there is a leakage of the pesticide gas, as a result of which many pests and insects which feed on the plantation crops in the nearby farm are killed. There is no harm caused to the people living nearby the nearby or the workers of the pesticide factory. However, the leakage was so humongous that it reduced the quality of air in the city, causing breathing problems for the people living in around in the area.
सो, एक चीज तो आपको तुरंत दिख गई होगी, पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल यहां पे अप्लाई होगा। हम बात करते हैं कि एब्सोल्यूट लायबिलिटी होगा या नहीं होगा। ऑप्शन ए देखते हैं, X Y Z will be absolutely liability, uh, absolutely liable but not strictly liable. See, pesticide factory है एंड, uh, पेस्ट और ये सब के बारे में कर रहा है, कोई भी डेडली काम इनसे नहीं हुआ। लेट्स सी एब्सोल्यूट लायबिलिटी आता है या नहीं आता, इसको हम स्टैंड बाय में रखते हैं। ऑप्शन बी का कहना है X Y Z will not be liable under the strict and absolute liability principles because they, the leakage only killed the pests and insects. See, damage तो हुआ है। अब डैमेज का मतलब ये नहीं कि डैमेज को सिर्फ हम किल को मारेंगे कि आदमी मरा तो ही डैमेज होगा। ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स हुई, लोगों को प्रॉब्लम हुआ तो डैमेज तो हुआ है। ऑप्शन डी देखते हैं, X Y Z will not be liable under the polluters pay principle, ये तो क्लियर गलत है। अब एक बार हम ऑप्शन सी देखते हैं, X Y Z's liability under the strict and absolute liability principles will depend upon the inquiry as to whether the leaked pesticide gas was a hazardous substance or activity or chemical or not, and XYZ will be liable under the polluters pay principle. तो यहां पे आपको ये चीज दिखी कि मैं जो चीज अपने law of torts के पहले क्लास से बोलते जा रहा हूं कि पैसेज के बाहर का कुछ आइडिया मत लगाओ, पैसेज के अंदर जो दिया है वही तुम ध्यान में रखो, तो legal reasoning में एक्चुअल जो कंसोर्शियम का पेपर आता है उसमें आपका स्कोर होगा। एंड ये चीज का प्रॉपर एग्जाम्पल आपके सामने है। यहाँ पे कहीं पे नहीं दिया है कि पेस्टिसाइड जो यूज किया जा रहा है वो हैजार्डस था या नहीं था, एंड यही चीज इस ऑप्शन में लिखी गई है, राइट। सो इस वजह से अगर आप ये चीज को अपना मोटिव बना लिए कि मैं पैसेज के बाहर का कुछ नहीं सोचूंगा या सोचूंगी, आपका आधा प्रॉब्लम वहीं पे क्लियर हो गया। एक्चुअल प्रॉब्लम तब आती है जब हम बाहर का दिमाग लगाने लगते हैं। सो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ना कि option A. Suppose if option C नहीं होता तो सिर्फ पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल पे लायबल होता ना। सी ऑप्शन सी अगर नहीं होता तो कोई और ऑप्शन होता, वो हम तब देखते जब ऑप्शन सी नहीं आता। ओके, और क्या डाउट है? सी पीवाईक्यू करने के बाद हर किसी को कॉन्फिडेंस आ जाता है। मैं तो सोच रहा हूं कि स्पेशल सेशन लगाओ जिसमें हम हर एक, एक सीरीज लॉन्च करते हैं जिसमें हर एक सेक्शन का पीवाईक्यू हम सॉल्व करेंगे। क्या लगता है आप लोग को, करना चाहिए ऐसा? ओके, शैला, उसका मतलब मैं एक वेन डायग्राम से रिलेट कर रहा था, बस दोनों साथ में कभी नहीं हो सकते। साथ में नहीं होने का रीजन ये है, एब्सोल्यूट लायबिलिटी में एक्सेप्शन आता है एंड एक्सेप्शन नहीं आता है, एंड स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में एक्सेप्शन आता है। तो अगर जहां पे एक्सेप्शन नहीं है वहां पे स्ट्रिक्ट लायबिलिटी होगा, जहां पे एक्सेप्शन नहीं है वहां पे एब्सोल्यूट होगा, right? Nice idea. Okay, try करते हैं जितने जल्दी हो सके। I will come out with you for that session, but अभी तो इसको सॉल्व करो।
कंप्लीट हो गया क्या? Okay, so this was our last question of this PYQ. So I guess यहां पे आपको ये चीज क्लियर है कि क्यों हमें करना चाहिए थ्योरी लीगल का, किस तरीके से हमें पैसेज पढ़ना चाहिए, कितना ध्यान हमको पैसेज में देना चाहिए, एंड एब्सोल्यूट लायबिलिटी और स्ट्रिक्ट लायबिलिटी क्या होता है। इसमें अगर कुछ भी डाउट है मुझे कमेंट करो। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना last topic law of torts का, which is vicarious liability. And ये इन दोनों से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सो बहुत ज्यादा ध्यान देना आप इस टॉपिक को पढ़ते टाइम। अगर ये टॉपिक आप ज्यादा ध्यान से नहीं पढ़े सो थोड़ा सा प्रॉब्लम law of torts में आ सकता है, क्योंकि वाइकेरियस लायबिलिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मॉक्स में आपको लगातार दिखते जाएगा ये टॉपिक, जैसे जैसे आप मॉक देते जाओगे ये टॉपिक्स आपको दिखते जाएंगे। चलो, सो वाई अब मैं आपको कैसा लगे कि मैं आपको पिछले वाले केस में तो आपको मैं उस काम की सजा दे रहा था जो आपने इंटेंशनली नहीं किया था। अब अगर मैं आपको उस काम की सजा दूं जो आपने किया ही नहीं है तो कैसा लगेगा? तो आपको वाइकेरियस लायबिलिटी लगेगी। अब वाइकेरियस लायबिलिटी होता क्या है? The term vicarious liability means liability of a person for the tort committed by someone else. अब ये तीन केसेस में अराइज होता है। अब इसका मैं एग्जांपल देता हूं, someone else in the sense, अब किस किस केस में कैसा कैसा होता है ये हम देखते हैं। तो सबसे पहला केस होता है master for the tort of his servant. Second चीज is partner of each other's tort, and third thing is liability of the principal for the tort of his agent. So सबसे पहले हमें देखना है कि प्रिंसिपल और एजेंट रिलेशन क्या होता है। उसके बाद हम देखेंगे कि प्रिंसिपल, मास्टर और सर्वेंट रिलेशन क्या होता है। तो हम ये तीनों चीज को टारगेट करेंगे एक एक करके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो प्रिंसिपल एंड एजेंट के केस में वाइकेरियस लायबिलिटी कैसे अराइज होती है? So when a person appoints another to do any act, any act for him or represent him in dealing with a third person so as to bind himself by the acts of such another person, such a person is called the principal. And second point is, an agent is a person employed to do any act for another or to represent another in dealing with third persons. Thus, an agent establishes a link between such another person and the third person. So agent is anyone जो आपका काम कर रहा है आपके अंडर, आपकी वजह से, आपका, आपको रिप्रेजेंट कर रहा है किसी थर्ड पर्सन से, ऐसा एक एजेंट होता है। तो ये जो हमारा प्रिंसिपल एजेंट वाला रिलेशन है ना, ये काम करता है एक लीगल मैगजीन पे, जिसका मतलब है क्वी फैसिट पर एलियम फेसिट पर से। एग्जाम्पल का टेंशन मतलब अभी जब ये तीनों चीज हो जाएगी फिर मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल भी बताऊंगा, बट पहले ये तीनों थ्योरी पढ़ो।
Qui facit per alium facit per se का कहना सिंपल सा ये है, the maxim the act of the agent is the act of the principal. The principal is liable for all acts done by the agent during the course of agency. So अगर मैं शॉर्ट में बताऊं तो qui facit per alium per se का मतलब है कोई भी व्यक्ति जो काम दूसरों से करवाता है, इसका मतलब यह है कि वो काम को वो व्यक्ति खुद कर रहा है। ये qui facit alium facit per se का मीनिंग है। अब इसका मैं एक एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक बैंक में गए अपना खाता खुलवाने के लिए, आपने उस बैंक में अपना लाइक डिपॉजिट अकाउंट खुलवाया जिसमें ऐसा रूल था कि हर महीने आपको सर्टेन सम ऑफ मनी या हर साल आपको सर्टेन सम ऑफ मनी उस बैंक में आपको डिपॉजिट करना है। Then आपको क्या पता चला कि आपके हस्बैंड का एक दोस्त उस बैंक, बैंक में काम करता है, जो उस बैंक का नौकर है, जो उस बैंक में काम करता है। तो आपने क्या किया कि आपने उस हस्बैंड के दोस्त को दे दिया कि जा भाई ये पैसा तू वहां पे बैंक में जमा करा दे। वाइकेरियस लायबिलिटी के अंदर क्या होता है, एक ओनर का सर्वेंट जब कुछ गलत करता है तो ओनर लायबल होता है। तो यहां पे ओनर कौन है? बैंक। उसका सर्वेंट कौन है? वो हस्बैंड का दोस्त। बट यहां पे जो हस्बैंड का दोस्त है वो हमारे एजेंट के फॉर्म में काम कर रहा है। एजेंट इन द सेंस हमने उसको बोला है कि जा भाई मेरी जगह तू ये पैसा जमा करा के आ। वो पैसा लेके गया बट उसने जमा नहीं कराया, वो पैसा उसने मिसअप्रोप्रिएट कर दिया, बट पासबुक में उसने एंट्री करा दी। सो, अब क्या हम इसमें बैंक को लायबल ठहरा देंगे या हम खुद को लायबल ठहराएंगे? यहां पे हम खुद को लायबल ठहराएंगे क्योंकि वो बंदा जो है वो हम प्रिंसिपल है और वो एजेंट है। क्लियर? सो इस तरीके का रिलेशन होता है प्रिंसिपल एजेंट का। अब यहां पे मैं एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बताने वाला हूं। प्रिंसिपल एजेंट और इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्टर, ये दो चीज है वो पैसेज पे डिपेंड करता है कि किस टाइप का पैसेज आपके मॉक में या CLAT के एग्जाम में आया है। जो चीज हमें ध्यान से करनी है वो है master servant relation, which is our next important point, जिसमें हमें मास्टर सर्वेंट रिलेशन के बारे में पढ़ना है। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट वाइकेरियस लायबिलिटी में कुछ नहीं है। तो सबसे पहले देखो कि आखिर ये कहता क्या है। If a servant does a wrongful act in the course of his employment, the master is liable along with the servant. That means अगर मेरा कोई नौकर है जो कि अपने कोर्स ऑफ एक्शन में कुछ गलत करता है तो मैं उसके लिए लायबल हूं। फॉर एग्जाम्पल, मम्मी ने गैस पे दूध चढ़ाया, मुझे ध्यान देने को कहा पर मैंने अपने भाई को बोल दिया और उसने नहीं दिया, दूध गिर गया, पर मम्मी मुझे डांटेगी क्योंकि काम मुझे मिला था ना। आ, ये पर्सनल रिलेशन हो गया। यहाँ पे agent sir, principal agent, master servant ऐसा कुछ नहीं है, तो डायरेक्ट रिलेशन है। आ, अनन्या, यही मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा कि सर्वेंट लायबल क्यों होगा।
Qui facit per alium facit per se का मतलब है जो काम आप किसी और से करवा रहे हो वो काम आप खुद कर रहे हो। अगर कोई रॉन्ग आप किसी और से करवा रहे हो that means वो आप खुद कर रहे हो। अभी आपको धीरे धीरे समझ में आते जाएगा, ट्रस्ट द प्रोसेस। एक अब देखो, thus the wrongful act of the servant is deemed to be the act of the master as well. This is based on the doctrine respondeat superior, let the principal be liable. Conditions for liability of the master, the tort must have been committed by the servant. जो काम है वो उस सर्वेंट के द्वारा ही किया जाना चाहिए, राइट, किसी और के द्वारा नहीं। एंड जो सर्वेंट है वो काम अपने कोर्स ऑफ एक्शन के अंदर ही करे। That is the servant must have committed the tort in the course of his employment. अब कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट होता क्या है? Course of employment is anything जो मैंने अपने नौकर को करने के लिए बोला है। तो अगर वो काम को अपने कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट के अंदर कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल मैंने एक ड्राइवर हायर किया है, तो अब वो ड्राइवरी करते हुए कुछ भी गलत करेगा तो उसके लिए मैं लायबल हूंगा, अगर वो उस कोर्स ऑफ एक्शन के अंदर करे। फॉर एग्जाम्पल मैंने अपने ड्राइवर को बोला है कि भाई जा मेरे दोस्त को मेरे घर से उसके घर छोड़ के आ, और उस बीच में उसने किसी को ठोक दिया, तो मैं लायबल होऊंगा। क्लियर? मैंने किसी से मर्डर करवाया तो उसका मतलब मैं रिस्पॉन्सिबल हूं, बिल्कुल सी इसमें, बट हाँ ये क्राइम नहीं है, मर्डर मर्डर टॉर्ट नहीं है, मर्डर क्राइम में आता है, तो वहां पे अलग अलग चीजें होंगी। यहां पे हम टॉर्ट की बात कर रहे हैं। सो, ये चीज I guess आपको क्लियर है, एसेंशियल कि the tort must have been committed by the servant, the servant must have committed the tort in the course of his action. यहां तक शायद आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब मैं आपको यह बताता हूं कि सर्वेंट और इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्टर में अंतर क्या होता है, कि कैसे हम पहचानेंगे कौन सर्वेंट है कौन नहीं। ये चीज तो आपको जानना होगा कि अगर हमको ये बताना है कि मेरे सर्वेंट ने कुछ गलत किया तो ये जानना जरूरी है कि किसे हम सर्वेंट बोलेंगे और किसे हम सर्वेंट नहीं बोलेंगे। तो इसके लिए दो टेस्ट है हमारे पास, hire and fire test, direction and control test. सबसे पहले देखते हैं कि हायर एंड फायर टेस्ट क्या कहता है। So hire and fire test का कहना है check whether the person employed can be fired from his job और not. That is, जिस पर्सन को आपने हायर किया है उसको आप जॉब से फायर कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। तो इसका एग्जाम्पल मैं सिंपल सा देता हूं। आपने अपने लिए एक ड्राइवर रखा आपकी गाड़ी चलाने के लिए, क्या आप उस ड्राइवर को नौकरी से निकाल सकते हो? निकाल सकते हो, आपके हाथ में आपका ड्राइवर है, जिस दिन रखो जिस दिन चाहो निकाल दो। क्या आप उस ड्राइवर को सैलरी देते हो फॉर्म में? हाँ, हम मंथली उसको सैलरी देते हैं रेम्यूनरेशन के फॉर्म में, तो वो हमारा सर्वेंट हुआ। बट वहीं पे अगर आपने एक टैक्सी ड्राइवर को अपना, आप एक टैक्सी ड्राइवर के टैक्सी में बैठे, क्या आप उसको उसके जॉब से निकाल सकते हो कि भाई आज से तू टैक्सी मत चलाना? नहीं। क्या आप उसको सैलरी दे रहे हो? आप जो उसको दे रहे हो वो उसका पेमेंट है एक घंटे का या जितने भी देर वो गाड़ी चलाया, बट वो उसकी सैलरी नहीं है। तो यहां पे वो हुआ इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्टर। तो ये जरूरी है कि कौन आपका सर्वेंट है या नहीं है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो टेस्ट है सर्वेंट को पहचानने का वो है हायर एंड फायर टेस्ट। आप उसको फायर कर सकते हो या नहीं, आप उसको सैलरी दे रहे हो या नहीं। बट एक सेकेंड टेस्ट भी बहुत ज्यादा जरूरी है, which is direction and control test.
इसका मतलब क्या है कि जो सर्वेंट आपका है या जो भी व्यक्ति आपके लिए वो काम कर रहा है, क्या उसके अंदर आपका प्रॉपर डायरेक्शन या आपके अंडर वो काम कर रहा है, आपके उसके एक्शन में आपका कंट्रोल है या नहीं। फॉर एग्जाम्पल, अ, मेरा जो ड्राइवर है उसको गाड़ी कैसे चलाना है, कहां ले जाना है एंड, uh, किस दिन किस जगह पे किस टाइम पे कैसे गाड़ी चलाना है वो मेरे ऊपर है। बट वहीं पे जो टैक्सी ड्राइवर है उसका सिंपल सा काम है, मेरे को बैठाएगा और मेरे को वहां पर तक लेके जाएगा, कहां से लेके जाएगा, कैसे चलाएगा, मेरे अंडर उसका एक्शन नहीं, राइट। सो ये दो टेस्ट करने पे हमको पता चलता है कि कौन हमारा सर्वेंट है कौन सर्वेंट नहीं। Important thing is for a person to be called a servant both the test have to be satisfied. अगर किसी को हमारा सर्वेंट बताना है तो वो दोनों टेस्ट क्वालिफाई कर रहा होना चाहिए, बट अगर किसी को सिर्फ इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्टर बताना है तो फर्स्ट टेस्ट is sufficient. तो इस तरीके से हम पहचानते हैं कि कौन हमारा सर्वेंट है कौन हमारा सर्वेंट नहीं है। एंड अब हम देखते हैं कि किन किन टाइप से हम सर्वेंट के कांडों के लिए, जो भी सर्वेंट हमारा काम करता है उसके लिए हम लायबल होंगे। So just a second, okay. So सबसे पहला है फ्रॉड ऑफ सर्वेंट। अब fraud in the sense, for example आपने अपने, अगेन हम बैंक वाला एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने अपने बैंक अकाउंट में एक खाता खुलवाया, अगेन जो आपका हस्बैंड का दोस्त है वो उस बैंक में काम करता है, बट इस बार बैंक ने वो डिपॉजिट लेने के लिए उस आदमी को बैंक ने भेजा, आपने उसको अपना एजेंट नहीं बनाया, इस बार बैंक ने उसके भेजा कि जा जो भी व्यक्ति उसके पास से उसका डिपॉजिट लेके आ, उसका पैसा लेके आ। आपने उस आदमी को वो पैसा दे दिया, वो आदमी पैसा लेके गया, बट उसने उस पैसे को मिसअप्रोप्रिएट कर दिया, कहीं और दे दिया, वहां पे उसने ऐड नहीं किया। सो ये फ्रॉड हुआ, उस बंदे ने आपके साथ फ्रॉड किया, तो इसके लिए बैंक लायबल होगा क्योंकि बैंक के सर्वेंट ने इस बार फ्रॉड किया है। क्लियर? सो इस तरीके से जब कोई हमारा सर्वेंट कोर्स ऑफ एक्शन के अंडर, अब कोर्स ऑफ एक्शन अगर नहीं होता, फॉर एग्जाम्पल बैंक ने उसे नहीं बोला होता कि उसका पैसा लेके आ, और वो पैसा लेने जाता और वो रॉन्ग करता, तो फिर नहीं होता जो हमारा वाइकेरियस लायबिलिटी है। बट क्योंकि जो सर्वेंट है वो कोर्स ऑफ एक्शन में था, उसने फ्रॉड किया, तो बैंक लायबल होगा। क्लियर? या I will share the PDF of this lecture in my Telegram channel. Theft by servant, जब हमारा सर्वेंट चोरी करे तो भी हम लायबल होंगे अपने कोर्स ऑफ एक्शन पे। Third thing is mistake of servant. अब मिस्टेक इन द सेंस क्या हुआ, मिस्टेक का एग्जाम्पल हम क्या लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल एक फेमस सा एग्जाम्पल, एक केस लॉ है जो कि मैं आपको बताता हूं कि अगर आपका सर्वेंट, फॉर एग्जाम्पल एक रेलवे बोर्ड है, उसने एक आदमी को हायर किया है कि तू बताना लोगों को कि किस ट्रेन के अंदर उनको कहां बैठना है। तो क्या हुआ, जो रेलवे के जिस जिस आदमी को उसने हायर किया है वो एक बंदे को, एक आदमी को ये समझ लिया कि इसका ट्रेन दूसरा है, तो उसने दूसरे ट्रेन से बाहर निकाला उसको और दूसरे ट्रेन में बैठा दिया। तो मिस्टेक यहां पे सर्वेंट की थी, बट लायबल कौन हुआ, रेलवे बोर्ड। तो इस तरीके से जब सर्वेंट से कुछ गलती हो जाएगी तो भी उसका ओनर लायबल होगा। बट एक चीज बहुत ज्यादा जरूरी है कि ये सारे काम कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट के अंदर हो रहे हों। फॉर एग्जाम्पल जो आदमी रेलवे बोर्ड ने हायर किया उसकी थी नाइट शिफ्ट और वो डे शिफ्ट में किसी बंदे को ट्रेन से उतार के दूसरे ट्रेन पे चढ़ा रहा है, तो ये कोर्स ऑफ एक्शन नहीं हुआ। तो कोर्स ऑफ एक्शन जरूरी है, फिर जो भी चीज वो करेगा उसके लिए हम लायबल होंगे। सी ड्राइवर के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट कैसा है, कितने साल के उसे हम लाइक हायर कर रहे हैं, ये सारी चीजें अलग हैं। बट क्या उसे हम हायर या फायर कर सकते हैं, उसे हम सैलरी दे रहे हैं ना। सो कॉन्ट्रैक्ट पे मत जाओ, आप अभी ये देखो कि आप अपने किसी सर्वेंट को हायर कर सकते हो या फायर कर सकते हो कि नहीं, right. Okay, next thing is negligence of servant. अब सर्वेंट जब नेग्लिजेंट हुआ तो भी हम इसके लिए लायबल होंगे। And third thing is wrongful delegation of duties. अब रॉन्गफुल डेलीगेशन ऑफ ड्यूटीज का एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल है। मैं अगर अपने, फॉर एग्जाम्पल आपने एक ड्राइवर हायर किया है अपने बस को चलाने के लिए एंड उसमें एक कंडक्टर भी है, तो अब इसका मतलब क्या हुआ कि फॉर एग्जाम्पल जो ड्राइवर है उसने उस कंडक्टर को चलाने बोल दिया, रॉन्गफुल डेलीगेशन हुआ कि नहीं, उसने अपना काम किसी और को करने दे दिया और उसने ठोक दिया। तो कंडक्टर ने अपना काम किसी और को दिया एंड उस बंदे ने वो काम गलत कर दिया, तो यहां पे फिर हो गई लायबिलिटी ओनर की। कौन सी liability? Wrongful delegation of duties. अब यहां पे ये चीज को आप याद रखना, ये जो एग्जांपल मैंने अभी आपको बताया है कि कंडक्टर ने ड्राइवर को, ड्राइवर ने कंडक्टर को गाड़ी चलाने बोल दिया और उसने गाड़ी ठोक दी तो ओनर लायबल हुआ, ये चीज आप अपने माइंड में रखो। अभी ये चीज का एक मैं जस्ट अपोजिट केस बताता हूं जिसके अंडर जो ओनर है वो लायबल नहीं होगा, which is non liability of the master for different types of torts committed by the servant. जिसमें सबसे पहला जो टॉर्ट आता है वो ये है कि अगर ओनर को आइडिया ही नहीं है कि उसका सर्वेंट क्या कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने अपने बस को चलाने के लिए एक ड्राइवर को हायर किया और उस ड्राइवर ने क्या किया, वो ड्राइवर गया रात को डिनर करने, आपको नहीं पता है वो ड्राइवर रात को डिनर कर रहा है, और उसने बस को कंडक्टर की रखवाली में छोड़ दिया कि भाई मैं डिनर करने जा रहा हूं तो इस बस को देख।
कंडक्टर ने सोचा कि उसके आते तक मैं बस को सीधा करके रख देता हूं ताकि हम अच्छे से निकल सकें। तो वो बस को चलाने लगा और सीधा करने लगा, इसके अंडर उसने एक एक्सीडेंट कर दिया। तो अब ओनर लायबल नहीं होगा, क्योंकि ओनर को इस चीज का आइडिया नहीं है कि जो भी चीजें हो रही है या जो भी उसने रॉन्गफुल डेलीगेशन दिया है वो उसे उसकी चीज की आइडिया नहीं है, राइट। सो इस वजह से हमारा ओनर जो है वो यहां पे लायबल नहीं होगा। Clear to everyone? Good. अब ये चीज आपने ध्यान दिया कि जस्ट जो पिछला एग्जाम्पल था वो इसका जस्ट अपोजिट था। इस तरीके से छोटी-छोटी चीजों की वजह से जो हमारा <coughs> सॉरी कंक्लूजन है वो चेंज होते जाता है। अब यहां पे हम ये चीज देखते हैं कि अगर कोई सर्वेंट ऐसा काम करे, जरूरी नहीं है हम सर्वेंट के हर एक्ट के लिए लायबल होंगे। अगर हमारा सर्वेंट कुछ ऐसा काम कर रहा है जिसके लिए हमने स्ट्रिक्टली उसको मना किया है एंड उस काम को करते हुए उससे गलती हुई, तो हम क्या है उसके लिए लायबल नहीं होंगे। फॉर एग्जाम्पल, एक वैन चलाने के लिए मैंने एक आदमी को हायर किया है कि मेरा ये वैन है, इसको तुम चलाना, बट उसमें हमने स्पेशली लिखा है कि इस वैन के अंदर कोई भी अनऑथराइज्ड पर्सन एंटर नहीं करना चाहिए, कोई भी अनऑथराइज्ड आदमी इसमें एंटर नहीं करेगा एंड किसी को भी इसमें लिफ्ट नहीं देना है। बट हुआ क्या, वो जो ड्राइवर आपने हायर किया है वो वैन को चलाते हुए गया, उसने एक बंदे को लिफ्ट दे दिया, वो बंदा बैठा एंड उसके बाद उस बस का एक्सीडेंट हो गया, उस वैन का, और उस आदमी को चोट लग गई। इस केस में क्या ओनर लायबल होगा? नहीं होगा। रीजन क्या है, उस ओनर ने एक्सप्लिसिटली, एक्सप्लिसिटली मेंशन किया था कि भाई किसी भी अनजान आदमी को लिफ्ट मत देना, उसने दिया, प्रोहिबिटेड वर्क उसने किया, तो अब ओनर लायबल नहीं होगा क्योंकि उसने एक्सप्लिसिटली मना कर दिया था कि भाई ये वाला काम तो मत करना। सो ये वाला हमारा एक केस आता है जिसके अंडर हमारा जो मास्टर है वो लायबल नहीं होगा, राइट। एंड इसके बाद जो हमारा अगला केस आता है वो क्या है कि फॉर एग्जाम्पल अपना जो, अ, सर्वेंट है, right, okay, liability of the employer for the acts of an independent, independent contractor. अब हमने आपको बताया था कि सर्वेंट और इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर की लायबिलिटी, अ, अलग-अलग होती है। फॉर एग्जाम्पल एक सर्वेंट अलग आदमी होता है, एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर अलग आदमी होता है, एंड इसको डिस्टिंग्विश कैसे करते हैं। एंड इस केस में एक इंपॉर्टेंट चीज है कि एक ओनर इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर के वर्क्स के लिए लायबल नहीं होगा, बट किस केस में वो अपने इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर के काम के लिए लायबल होगा, वो ऐसा केस है जहां पे उसने अपने इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को एक्सप्लिसिटली बोला है कि भाई तू ये गलत काम को कर, तब वो लायबल होगा, अदरवाइज वो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर के लिए लायबल नहीं होगा। And third thing is vicarious liability of the state. जी हाँ, स्टेट के अगेंस्ट में भी हम वाइकेरियस लायबिलिटी का सूट फाइल कर सकते हैं, बट ये स्टेट ने ऑफिशियली मेंशन नहीं किया है कि किस केस में हम उसको फाइल कर सकते हैं। सो, ये सारी चीजें हमारी आती है वाइकेरियस लायबिलिटी के अंदर। I hope आपको अब क्लियर हुआ होगा वाइकेरियस लायबिलिटी, बट अगर क्लियर नहीं हुआ है तो आप डाउट्स अपना कमेंट बॉक्स पे, चैट बॉक्स में पूछ सकते हो। एक बार मैं पढ़ लेता हूं।
Can you please differentiate between master and servant relation and the principal and agent relation, as in both case the person who said to do the work, that is principal and master, are liable? Yes, see, master, principal, master, principal and agent, master and servant में बस एक टर्मिनोलॉजीज की डिफरेंस है। जब हमारे पास legal reasoning का क्वेश्चन आता है तब ज्यादा उसमें मेजॉरिटी नहीं होती, ज्यादा डिफरेंस उसमें नहीं होता है। सो, उतना डिटेल में हमें जाने की जरूरत नहीं है। जो मेन डिफरेंस हमारा आता है वो इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्टर और मास्टर सर्वेंट का। क्लियर? ओके, अब इस सेशन का आखिरी काम हम करते हैं जो कि है क्वेश्चन प्रैक्टिस। इस क्वेश्चन को प्रैक्टिस करके हम रैप अप करते हैं अपना law of torts. चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। सी थोड़ा सा लंबा हुआ बट the reason is ये हमारी लास्ट क्लास थी। Okay, Nishtha option A, Anushka option C, Ruchi option D, Prithviraj option B. See अगर नेग्लिजेंस है तो वो नेग्लिजेंस के अंदर आएगा, अगर मिस्टेक है तो वो मिस्टेक के अंदर आएगा। Okay, IP Singh option B, Ananya option B, Anshika option C, Prithviraj option A. Okay, let's see. So principal का कहना है a master will be liable for the negligent acts of his servants in the course of employment. अब इसमें केस क्या दिया है, सैमुअल एक ड्राइवर था जो कोई कोहिनूर कंपनी ने हायर किया था ना रात को बस चलाने के लिए। मोहम्मद उसको बहुत सालों से असिस्ट कर रहा था। एक रात को जब वो गाड़ी चला रहा था तो उसको बहुत सोने नींद आई एंड उसने बोला कि भाई तू चला ले। मोहम्मद जब गाड़ी चला रहा था तो वो उसको नींद आ गई, झपकी आ गई एंड इस वजह से एक गाड़ी को उसने हिट कर दिया। The owner of the car filed a suit against Kohinoor. अब चलो ऑप्शंस देखते हैं। सबसे कम जिस ऑप्शन को वोट मिला है ऑप्शन डी, इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं। Kohinoor will not be liable because Mohammad was not acting in his in the course of his employment.
कोहिनूर लायबल नहीं होगा क्योंकि मोहम्मद अपने कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट में एक्ट नहीं कर रहा था। ओके, बट क्या उसके उसको ड्राइवर ने डेलीगेशन दिया था ये काम करने के लिए? बिल्कुल दिया था। So option D eliminated. Option C देखते हैं। Kohinoor will be liable because Mohammad was also an employee of Kohinoor. बहुत ही अजीब सा ऑप्शन है, ऐसे टाइप के ऑप्शन कभी सही नहीं होते। ऑप्शन ए देखते हैं। Kohinoor will be liable because it was improper on the part of Samuel. यार इम्प्रॉपर है, प्रॉपर है, परफेक्ट है, अच्छा नहीं है, बुरा है, ये सारी चीजें नहीं पूछी गई है। तो कभी भी लीगल के क्वेश्चन में ओपिनियनेटेड ऑप्शन दिखे उसको तुरंत एलिमिनेट कर दो। अब एक ही हमारा ऑप्शन बचता है ऑप्शन बी, जो कि कहता है Kohinoor will not be liable to pay because Samuel was not suppose to ask Mohammad to drive. Clear? Okay, option A यहां पे सही नहीं होगा, आप लोग में बहुत लोगों ने बोला था। So option B is our correct option. Clear? Okay, next question, Ramam, Raman, चलो इसका प्रिंसिपल पढ़ो। Malik option A, okay, Ananya bit confused, Anushka option A, Suyashi option A, IP Singh option A. बहुत लोगों ने ऑप्शन ए मार्क किया है। आप लोग भी तो कहीं वो लंबा ऑप्शन वाला ट्राई तो नहीं कर रहे? अभी ऑप्शन ध्यान से पढ़ो। ओके, चलो देखते हैं। लीगल प्रिंसिपल वही सेम है, बट फैक्चुअल सिचुएशन क्या है। रमन नाम का एक बच्चा था जिसमें सेविंग्स अकाउंट खोली कर्नाटका बैंक में। एक दिन वो अपना पासबुक अपडेट कराने गया तो वहां उसको दो अननेसेसरी एंट्रीज के बारे में पता चला। उसको जाके उसने बैंक मैनेजर से बात की तो बैंक मैनेजर से बोल दिया कि उसे कुछ किसी चीज का नॉलेज नहीं है। उसने बैंक के अगेंस्ट में केस किया एंड अब हमको ये बताना है कि वो जीतेगा या नहीं जीतेगा।
ऑप्शन ए सब लोग बोल रहे हैं तो ऑप्शन ए हम बाद में करेंगे, एंड ऑप्शन डी किसी ने बोला नहीं है तो ऑप्शन डी को हम एलिमिनेट कर देते हैं। पृथ्वीराज ने कहा कि ऑप्शन डी है तो ठीक है, ऑप्शन डी को भी ले लेते हैं। तो सबसे कम ऑप्शन किन लोगों ने बोला है? Option B. ऑप्शन बी किसी को नहीं लग रहा है। Raman will lose because the manager was not aware of the issue. तो ये चीज तो अच्छी बात है कि आप में से किसी को ऑप्शन बी नहीं लगा, क्योंकि बहुत ही अजीब सा ही ऑप्शन है, not aware of the issue. Clear. अब देखते हैं जो सबसे ज्यादा आप ऑप्शन मार्क कर रहे हो, ऑप्शन ए और ऑप्शन डी। तो देखो मैं अभी से बता देता हूं, ऑप्शन डी तो होगा नहीं। सी ये बस एक तरीका है, ये लंबा सेंटेंस वाला अभी से ट्राई मत करने लग जाओ, अच्छे से आप लोग ऑप्शन पढ़ो और क्वेश्चन मार्क करो। ऑप्शन सी और ऑप्शन ए, चलो ऑप्शन ए देखते हैं जिस, जिसको आप लोग बहुत ज्यादा मार्क कर रहे हो। Raman will lose because he should have taken care that entries were authenticated. Raman हार जाएगा क्योंकि उससे टेक केयर करना था जो भी एंट्रीज है उसका। रमन को क्या करना था क्या नहीं करना था ये नहीं पूछा गया है। रमन लायबल होगा या नहीं होगा और उसका रीजन हमें जानना है। सो ऑप्शन ए यहां पे सही नहीं है। And let's check option C. Raman will win because it was for the manager to ensure the authentication. Clear. अगर किसी भी बैंक में कुछ भी काम हो रहा है तो मैनेजर उसको ऑथेंटिकेट करेगा ना, पासपोर्ट में जो भी उसके साथ ट्रांजैक्शन हो रहा है। एंड क्योंकि मैनेजर उसका सर्वेंट है, उस बैंक का एक हायर्ड, अ, कर्मचारी है, तो उसकी गलती के लिए बैंक लायबल होगा। दैट्स वाई ऑप्शन सी यहां पे हमारा आंसर होगा। Clear, good. So option A हमारा सही आंसर नहीं है, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है कि रमन जीतेगा। क्लियर। एंड आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद हम आज के सेशन को रैप अप करते हैं। इसका ऑप्शन नेक्स्ट पेज में है, तो इसको रीड करके आप लोग बता देना कि आप लोगों ने रीड कर लिया है। डन। ये रहे आपके ऑप्शंस।
Malik option C, okay. IP Singh option B. चलो ट्राई करते हैं इस क्वेश्चन को। प्रिंसिपल अगेन सेम है, a person shall be liable for to compensate for the damage caused by his servant in the course of employment. भेल एक कंपनी है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बैंगलोर में, जिसने कॉन्ट्रैक्ट किया है बैंगलोर ट्रांसपोर्ट सर्विस को, जिसने कुछ बीटीएस बस बसेस को हायर कर लिया है। भेल के ड्राइवर्स ड्राइव बस को ड्राइव करेंगे, बट बस बीटीएस की है, बट बस में एक बोर्ड लगा, लगा होगा कि सिर्फ भे, भेल एम्प्लॉयज के लिए ये बस चल रही है। On the given day, the BTS bus, after dropping the employees at the factory, was getting back to the BTS garage so that it would be available for regular BTS service. It was still carrying the board only for BHEL employees. अब ऑप्शन नेक्स्ट हमारा पैसेज क्या कहता है, शंकर नाम का एक बाईस्टैंडर है जो बीटीएस बस स्टॉप पे वेट कर रहा था कि बस पे वो चढ़ेगा, दस रुपए दिया दूसरी जगह पे जाने के लिए, और गैरेज में जाते हुए, जो कि रास्ते में ही है गैरेज के, on the way due to the driver's negligence the bus met with an accident and Shankar suffered injuries. अब हम ऑप्शंस देखते हैं तो सबसे ज्यादा ऑप्शन नहीं मार्क करने वाला है ऑप्शन डी, तो चलो इसको एलिमिनेट कर देते हैं। ऑप्शन डी हमारा एलिमिनेट हो गया है, किसी ने इसको मार्क नहीं किया। अब देखते हैं कि बाकी ऑप्शन क्या क्या आपने किया है। Option C and option B and option A के लिए एक ही है। चलो ऑप्शन सी देखते हैं, सबसे लंबा है तो सही होना चाहिए, <laughs> ऐसा नहीं होता। Shankar can not get damages from BHEL और BTS since the driver was not in their employment in so far as he allowed Shankar to get in. कोई सेंस बनता है इस ऑप्शन का? नहीं। ऑप्शन बी देखते हैं, Shankar can recover damages from BTS since the driver was an employee of BTS. Drive BTS driver जो है वो बीटीएस का एम्प्लॉय था, इस वजह से वो डैमेजेस रिकवर कर सकता है। नहीं, बस जो है वो भेल के सर्विस में थी, इस वजह से वो वो रिकवर कर सकता है, राइट। ड्राइवर तो बीटीएस का एम्प्लॉय था ही नहीं, पैसेज में दिया है कि ड्राइवर जो है वो भेल का एम्प्लॉय था, वो बस बीटीएस की बस चला रहा था, तो इस वजह से ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा। और इस तरह से हमने अपना law of torts कंप्लीट कर लिया। I hope आप सबको ये सारी चीजें सब समझ में आई होगी। नेक्स्ट चीज जो हम स्टार्ट करेंगे वो या तो कॉन्ट्रैक्ट होगा, वो या तो क्राइम होगा। क्लास शेड्यूल होगी, मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा कि क्या हम स्टार्ट करने वाले हैं।
बट यहां तक हमें करना था, जो कि आज हमारा law of tort कंप्लीट हो गया। प्रैक्टिस सेशन धीरे धीरे लगाते रहेंगे, आपको खुद से sectional test and individual questions practice करना। एक बार मैं आपके डाउट्स ले लेता हूं। First question of vicarious liability, कौन सा वाला question? Civil law, civil law is law of torts. इसके बाद हम क्राइम करेंगे या फिर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। लास्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन क्लियर नहीं है। सी, uh, भेल की बस है, उसमें बोर्ड लगा हुआ था कि वो भेल की सर्विस पे है, तो अभी उसका सर्विस चेंज नहीं हुआ है, वो अपने काम को खत्म करके गैरेज में जा रही है जहां जाके उसका सर्विस चेंज होगा। So still it is under the service of भेल। पैसेज बेस्ड क्वेश्चन के लिए हम अलग से सेशन शेड्यूल करेंगे, आज के लिए हम इतना रखते हैं। थोड़ी सी लंबी सेशन थी, I know डेढ़ घंटे का सबसे लंबा सेशन था, बट सबसे इंपॉर्टेंट सेशन भी था। एंड आज हमने कंप्लीट कर लिया, क्यों 10 मिनट के लिए एक अलग सेशन शेड्यूल करते हैं। So everything is clear now. हम अपना अगला टॉपिक बाद में स्टार्ट करेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।